नमस्कार, मैं हूं बिलाल मलिक और आप देख रहे हैं मेरे साथ हमारा खास कार्यक्रम। बात करेंगे पिछले लोकसभा और साथ ही विधानसभा के चुनाव के दौरान बुंदेलखंड को लेकर क्या-क्या वादे किए गए थे और कितना उन वादों को कैसे पूरा किया गया। पिछले लोकसभा और साथ ही विधानसभा के चुनाव में यहां पर बुंदेलखंड के लोगों ने दिल खोलकर कमल को खिलाया था। तोहफे के रूप में सरकार ने यहां पर कई सौगातें भी दी हैं। अब यूपी सरकार बुंदेलखंड की सूरत बदलने जा रही है। महानगरों की तर्ज पर बुंदेलखंड में बड़ी-बड़ी इमारतें और इंडस्ट्रीज नजर आने वाली होंगी। आपको बता दें कि सरकार यहां पर औद्योगिक क्षेत्र का विकास करने के लिए 5000 करोड़ का निवेश यहां पर किया जाएगा। ये निवेश बड़े पैमाने पर होगा, लोगों को रोजगार मिलेगा, इलाके का विकास होगा। एक नई पहल शुरू की जा रही है। इससे बुंदेलखंड की सूरत तो बदलेगी ही, साथ ही युवाओं को रोजगार भी मिलेगा। बीजेपी सरकार बुंदेलखंड के विकास के लिए लगातार प्रयास कर रही है ताकि बुंदेलखंड का विकास हो पाए, लोगों को रोजगार मिले। अलग पहचान बुंदेलखंड की अब बनने जा रही है। पानी की समस्या को दूर करने के लिए सरकार ने हर घर जल नल योजना का भी शुभारंभ कर दिया है ताकि सभी के घरों में शुद्ध पेयजल पहुंचे, किसी को भी पीने के पानी की समस्या का सामना ना करना पड़े। इसके बाद सरकार ट्रांसपोर्टेशन को भी सुगम बनाने के लिए बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे का निर्माण कराया, साथ ही डिफेंस कॉरिडोर की सौगात भी दी है। वहीं सरकार अब राजधानी की तर्ज पर बुंदेलखंड में भी व्यावसायिक सिटी को यहां पर विकसित करेगी ताकि लोगों को रोजगार मिले, इलाके का विकास होगा। बुंदेलखंड एक नए बुंदेलखंड के रूप में दुनिया के सामने होगा। और सरकार ने बुंदेलखंड औद्योगिक विकास प्राधिकरण बनाने की योजना को मंजूरी दे दी है। करीब 5000 हेक्टेयर के दायरे में व्यावसायिक सिटी का विकास होगा। यूपी सरकार नोएडा की तर्ज पर बुंदेलखंड में भी औद्योगिक क्षेत्र का विकास करेगी और बुंदेलखंड औद्योगिक विकास प्राधिकरण का गठन करेगी। इसके साथ ही भूमि खरीदने और बुंदेलखंड में औद्योगिक क्षेत्र के यहां पर विस्तार के लिए राज्य सरकार 5000 करोड़ रुपए खर्च करेगी। बुंदेलखंड औद्योगिक विकास प्राधिकरण के गठन और साथ ही उसके विकास के लिए उपयोग में लाई जाने वाली 5000 करोड़ रुपए की धनराशि यूपी सीडा की तरफ से बुंदेलखंड औद्योगिक विकास प्राधिकरण की ओर से भूमि खरीदने के लिए जिलाधिकारी झांसी को उपलब्ध करवाई जाएगी।
प्राधिकरण के गठन और साथ ही उसमें कार्मिकों की तैनाती होगी और उसके हो जाने के बाद शेष धनराशि भूमि खरीदने और विकास कार्यों के लिए नवगठित बुंदेलखंड औद्योगिक विकास प्राधिकरण को उपलब्ध करा दी जाएगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब बुंदेलखंड के दौरे पर थे तो उन्होंने कहा था, बुंदेलखंड में रोजगार की असीम संभावनाएं हैं। वहीं उन्होंने यहां पर मौजूद किलों को भी विकसित करने की बात कही थी और इसी को देखते हुए राज्य सरकार ने बांदा के कालिंजर किले सहित यहां पर 10 पर्यटक आवासों को भी यहां पर पीपीपी मॉडल पर विकसित करने की कार्य योजना तैयार की है। इसके अलावा सरकार जल पर्यटन और साथ ही साहसिक खेलों को भी बढ़ावा देने के लिए बुंदेलखंड की पहाड़ियों में क्लाइंबिंग, ट्रैकिंग, पैराग्लाइडिंग और साथ ही स्काई डाइविंग जैसी यहाँ पर गतिविधियों की भी शुरुआत की जाएगी, ताकि इलाके में हर तरीके से विकास हो, ताकि इलाके में रहने वाले हर तबके के लोगों को रोजगार मिल सके। बुंदेलखंड को विकसित करने के लिए सरकार अब नए तरीके से कदम उठा रही है ताकि बुंदेलखंड का विकास हो, ताकि इलाके में रहने वाले लोगों का विकास हो, ताकि सभी को रोजगार मिले और बुंदेलखंड एक नया बुंदेलखंड बनने के बाद दुनिया के सामने खड़ा हो जाए। आपको हमारी स्टोरी कैसी लगी आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। साथ ही हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।